हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MP board के क्लास ट्वेल्थ के रिजल्ट के बारे में। जी हाँ स्टूडेंट्स, क्लास ट्वेल्थ के रिजल्ट को लेकर कुछ अपडेट सामने निकल कर आए हैं, जिनके बारे में आज हम बात करेंगे कि आपका रिजल्ट किस तरीके से तैयार होगा, फॉर्मूला क्या रहने वाला है एंड आपका रिजल्ट कब तक जारी किया जाएगा। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम बात करेंगे एंड आज के इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन बच्चों यहाँ पर मिलने वाली है। तो चलिए फिर आज का ये वीडियो शुरू करते हैं और जो न्यूज़पेपर की कटिंग आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहें तो माई स्टडी जानकारी इस वेबसाइट से आप न्यूज़पेपर को डाउनलोड कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, देखिए मध्य प्रदेश बोर्ड के बारहवीं के परिणाम के लिए बन रहा है नया फॉर्मूला। मींस क्लास ट्वेल्थ का रिजल्ट जो जारी किया जाना है, इसको लेकर नया फॉर्मूला तैयार किया जा रहा है। अब आगे देखिए बच्चों, बोर्ड बार देखिए मध्य प्रदेश बोर्ड कक्षा बारहवीं के रिजल्ट का फॉर्मूला बुधवार या फिर गुरुवार तक तैयार हो जाएगा। मींस आज बुधवार हो चुका है और कल गुरुवार को फॉर्मूला तैयार हो जाएगा। मंत्री समूह और स्कूल शिक्षा विभाग ने फॉर्मूला तैयार करने को लेकर कवायद तेज कर दी है। पहले बच्चों एक फॉर्मूला तैयार किया गया था, आप सभी को ऑलरेडी पता होगा, लेकिन मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया था तो कोई दिक्कत नहीं है आप सभी को, लेकिन पता चल गया होगा। देखिए पहले एक फॉर्मूला तैयार किया गया था, उसमें दसवीं, ग्यारहवीं व बारहवीं के अंकों के आधार पर रिजल्ट आपका तैयार होना था, लेकिन माध्यमिक शिक्षा मंडल से जुड़े निजी स्कूल संचालकों ने निरस्त कर दिया। मींस जो प्राइवेट स्कूल हैं इन्होंने इस फॉर्मूले को रिजेक्ट कर दिया। संचालकों ने कहा कि उनके पास पिछले साल की ग्यारहवीं कक्षा का रिजल्ट नहीं है, मींस क्लास इलेवेंथ का रिजल्ट उनके पास नहीं है। उन्होंने मांग की कि देखिए बारहवीं का रिजल्ट तैयार करने का फॉर्मूला बदला जाए। अधिकारियों की टीम नया फॉर्मूला तैयार कर रही है। देखिए मंत्री समूह के पास मंगलवार को रखने वाली थी। अब यहाँ पे देखिए जो फॉर्मूला था वो मंगलवार को यहाँ पे टीम रखने वाली थी, जिसे मंत्री समूह की मुहर लगने वाली थी, लेकिन बैठक नहीं हो पाई। तो बच्चों आप सभी की बोर्ड परीक्षा कैंसिल हो गई है। अब आगे जाकर आप सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले हैं और आप सभी को पता होगा कि अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने वाले हैं तो आज के समय में मेंटल एबिलिटी बहुत ज़्यादा जरूरी हो गई है। और आप सभी अगर इस भी चेक करना चाहते हैं कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं तो अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया है अनअकैडमी इमर्स। जी हाँ बच्चे, एक टेस्ट है जो कि मेंटल एबिलिटी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं और ये टेस्ट बिल्कुल फ्री रहने वाला है। उल्टा अनअकैडमी आपके लिए यहाँ पर गिफ्ट्स देने वाला है। आप यहाँ पर आईफोन, मैकबुक जैसे बहुत सारे गिफ्ट आप यहाँ पर जीत सकते हैं। पाँच करोड़ तक की स्कॉलरशिप आप यहाँ पर जीत सकते हैं। आप टेस्ट देंगे तब जाकर आप यहाँ पे गिफ्ट जीतेंगे, लेकिन उससे पहले भी अगर आप गिफ्ट्स जीतना चाहते हैं तो जाके एनरोल कर लीजिए। एनरोल करने पर भी आपको गिफ्ट्स यहाँ पर मिलने वाले हैं। और टेस्ट बच्चे कुछ इस तरीके से आपका होने वाला है। तीस एप्टीट्यूड क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, साठ मिनट का समय रहने वाला है और इसमें प्रिपरेशन की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आप जाके टेस्ट को अटेम्प्ट कर लीजिए। डायरेक्ट बीस तारीख को ये टेस्ट होने वाला है और डायरेक्ट आप यहां पर प्राइजेस जीत सकते हैं। और बच्चे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गई है उस पर जाके आपको एनरोल करना है और गेरबन कोड का यूज़ करना है ताकि आप फ्री में अनलॉक कर सकें।
अब आगे देखिए, अब यह फॉर्मूला हुआ तैयार, मींस अब जो फॉर्मूला बच्चों तैयार हुआ है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो अब दसवीं बोर्ड परीक्षा का परिणाम व बारहवीं के रिवीजन और छमाही परीक्षा के आधार पर बारहवीं का फॉर्मूला तैयार होगा। मींस क्लास ट्वेल्थ का जो रिजल्ट तैयार होगा उसके लिए क्या फॉर्मूला बनाया गया है, इसको एक बार फिर से समझते हैं। मींस कक्षा बारहवीं का रिजल्ट जो तैयार किया जाएगा इसमें कक्षा दसवीं बोर्ड परीक्षा का परिणाम शामिल किया जाएगा और बारहवीं कक्षा के रिवीजन टेस्ट और छमाही परीक्षा के आधार पर आपका रिजल्ट तैयार किया जाएगा। मीन्स यह फॉर्मूला रहेगा। और बच्चों देखिए, अगर आपने परीक्षा नहीं दी है तो इसको लेकर तो मैं आप सभी को अभी बता दूं, सबसे पहले ये डाउट क्लियर करना चाहूँगा क्योंकि अभी बच्चे कमेंट करने लग जाएंगे कि सर मैंने छमाही परीक्षा नहीं दी है, रिवीजन टेस्ट नहीं दिए हैं, तो क्या मैं फेल हो जाऊंगा। तो मैं आप सभी को बता दूं कि अभी ये क्लियर नहीं हुआ है। मीन्स ऑफिशियल नोटिस कल परसों तक जारी कर दिया जाएगा MP board की तरफ से। एक से दो दिन में बच्चों ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा कि आपका रिजल्ट किस तरीके से तैयार होगा और ज़्यादातर बच्चों को फेल नहीं किया जाएगा। मीन्स अगर आपने एक परीक्षा नहीं दी है तो दूसरी परीक्षा के अंक इसमें शामिल किए जाएंगे। और यही फॉर्मूला सामने निकल कर आया है अपडेट के अकॉर्डिंग, आप खुद देख सकते हैं न्यूज़पेपर में नई दुनिया की एक कटिंग है। यहाँ पे देखिए कक्षा दसवीं और बारहवीं के रिवीजन टेस्ट और छमाही परीक्षा के आधार पर आपका रिजल्ट तैयार किया जाएगा। मीन्स यही फॉर्मूला रहने वाला है और जब तक ऑफिशियल नोटिस नहीं आ जाता तब तक कंफर्म नहीं कहा जा सकता और एक से दो दिन में बच्चों ऑफिशियल नोटिस आ जाएगा और आपको पूरी इन्फॉर्मेशन इसके बारे में मिल जाएगी। मीन्स सही जानकारी आपको मिल जाएगी। लेकिन अभी ये तो सही है, मीन्स यहाँ पे न्यूज़ में आ गई मतलब सही है, लेकिन ऑफिशियल नोटिस जब तक नहीं आ जाता जब तक कंफर्म नहीं होता है। इसके बाद बच्चों आगे देखिए, यहाँ पे देखिए यह फॉर्मूला हुआ फेल, तो यहाँ पे जो फॉर्मूला फेल हुआ है उसके बारे में जानकारी दी गई है। फेल हो गया तो इसके बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है। यही अपडेट था बच्चों आपके लिए। और देखिए इसको लेकर गुरुवार तक यानी कि कल फैसला हो जाएगा और मीन्स कल या परसों तक ऑफिशियल नोटिस जारी हो जाएगा और एक से दो दिन में कंफर्म हो जाएगा कि आपका रिजल्ट किस तरीके से तैयार होना है। तो चलिए स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope video आप सभी को पसंद आया होगा। और बच्चों अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी ऑथेंटिक न्यूज़ मिल जाए।